भाग दो में नेचर ऑफ लर्निंग। लर्निंग के नेचर निम्नलिखित हैं। एक, आचरण में परिवर्तन। दो, नए अनुभव होना। तीसरा, नयापन आना। चार, विशेष प्रेरणा। पाँच, उद्देश्यपूर्ण होना। छः, अनुशीलन का प्रभाव। सात, समस्या समाधान उत्सुकता। आठ, परिपक्वता का महत्व। नौ, सीखना एक प्रक्रिया। दस, सार्वजनिक प्रकृति। ग्यारह, संचालन योग्य। और बारह, चर्चा पर निर्भरशील। इस तरह नेचर ऑफ लर्निंग पूरा हुआ। अगले भाग में हम टाइप्स ऑफ लर्निंग देखेंगे। धन्यवाद।